हलो फ्रेंश आप सभी का स्वागत हैं फ्रेंश आप तीन मार्च को हो जाता है आपका बोर्ट के एक्जाम में जिसमें आपका तीन मार्च को समाजी विग्ञान का पेपर होगा फ्रेंस यहां पर आपको उन सभी प्रशनों को कराएंगे जो आपके 3 मार्च की पेपर में 100% यही सब सवाल आएंगे फ्रेंस आज यहां पर हम समाजी ज्यान के महत्तुप्रू प्रशनों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एक्जाम के लिए यह सभी question रामबाद साबित होगा तो चलिए फ्रेंस स्टार्ट करते हैं और सभी महत्तुप्रू प्रशनों को देखते हैं तो फ्रेंस आपके सामने यह पहला प्रशन है जो की आपकी बोर्ड के एक्जाम के लिए वी आई प्रश्न है very very important प्रश्न है friends कि सवीने अवाग्य अंदोलन कब चलाया गया तो friends इसका आपसदर है उननीश सो Speech शान है 1927, 1937, 1935 तो friends यहां पिर आपसे पूझा गया है कि सवीने अवाग्य अंदोलन कब चलाया तो फ्रेंश सवाग्य अंदोलन आपका है 1930 में चलाया गया था तो इसका सही प्रश्ण होगा 1930 फ्रेंश इसके साथ आप याद रखिएगा कि सवीने अवाग्य अंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था ये चलाया गया था महात्मा गाधी जी के द्वारा ठीक है तो सवी ने अवाग्या अंदुलन किसके द्वारा चलाया गया था महात्मा गाधी जी के द्वारा चलाया गया था तो 1930 में चलाया गया था इसको साथ में आप याद रखिये गया चलिए फ्रेंस अगरे सवाल को देखते हैं तो आपके एक भी question को आप इसकी मत किजिएगा देखिए आपकी सामने सवाल है कि महात्मा गाधी ने पहला सत्यागरा कहां किया था जिसका आपसा ने चमपारण, बारदोली, अहमदाबा या खेडा तो फिरेज जो महात्मा गाधी जी ने पहला सत्यागरा चलाया था वो चंपारा में चलाया था इसका पहला इसका सही जवाब होगा चंपारा और तो इसका राइट एंसर होगा ए चंपारा फ्रेस आप इसके साथ में याद रखिएगा कि जो महात्मा गाधी है आफरिका से भारत वापस कब लोटे थे तो इसको या तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं आपका अगला सवाल है राष्ट्रवात का प्रारम किस देश से हुआ था वी वी आई प्रस्ण फ्रेंस आप देख लिजेगे यह प्रस्ण कितने बार आपकी एक्जाम में पूछा गया है ठीक है अभी तक बहुत बार आपकी एक्जाम यह सवाल पूछा जा चुका है कि राष्ट्रवात का प्रारम किस देश से हुआ था जिसका आपसा ने जर्मनी इटली फ्रांस इंग्लेंड तो इस प्रस्ण का सही जवाब होगा फ्रांस ठीक है इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंस फ्रांस तो राष्ट्रवात का जो प परमा में यह फ्रांस में तो फ्रेंस निरियात का मतलब यह होता है जब कोई डेस अपने देश से कोई समान दूइसे देश Genesis को बेचता है उसे बोलते हम निरियात ठीक है तो देखिए के फ्रेंस हैं फ्रेंज आपके सामने सवाल है कि किस प्रांट में सीदार वेरी वेरी IMPORTANT beautiful friends adds विभी और फ्रेंच उपके बूड़ चेस्ट जितने भी प्रशन श्रशा Anyway एक इसकप मत कीजिएगा क्थिए किस प्रांट में और scholars सिर्न याद रख़ेगा सोपानी ठीक है कभी कभी उत्राखंड, यूपी, हरियाड़ा, इसका सही जवाब होगा उत्राखंड, उत्राखंड में सिरिदार खेती की जाती थी, चलिए आपका अगला सवाल है, भारत में सरवाधिक उपजाओ मिट्टी है, इसका आपसल है जलोड मिट्टी है, लाल मिट्टी है, या लेटराइट साइप मिट्टी है या परवती मिठी है थो भारत में जो सरवाधिक उपजाओं मिठी है उसे हम कहते है प्रश्ण का सही जवाब होगा जलोड मिठी चलिए अगले सवाल को देखते हैं जो आपकी बूर्ड के एक्जाम कि प्रेशन यह लिए बोछ जादा बार पूछा गया कि ही रा कुंद परियोजणा की सुनदी पर नृभ्स निरू मीथे देखिए विभी आई है ठीक है ठीक है रिहंद नृभी र Alrighty दामोदर नदि आ या महा नदी पर या किर्श्रा पर जो प्रियोजना है ऐसका सही जवाब होगा महा नदीः चलिए अगले सवाल को देखते हैं आपका अगला सवाल फ्रेंस देखें यहां प्या है आपका कि टिहरी बाध किस नदीप बनाया गया है राम गंगा या भागी रती पर चाहदा नदीप इसका सही जवाब भागी रथी नदी पर बनाया गया था आपका अगला सवाल आप रेशन फ्लाट यह भी पहुत बार एक्जाम में पूछा गया है और दूहजार थेश में बोड की एक्जाम में तीन मार्च को यह प्रशन जरूर आएगा आप इसको नोट कर लिजिए कि आप रेशन फ्लाट स दुग्द उत्पादन से इसका सही जवाब होगा दुग्द उत्पादन चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंज देखिए आपका दस्वन नमबर का सवाल है कि काउन से एक रेशिदार फसल है देखिए आपके 2022 में यह प्रशन आ चुका है 2022 के पेपर में यह प्रशन आ चुका है कि काउन से एक रेशिदार फसल है तो इसमेरे है फसल है उसे हम बोलते है जूट जूट क्या एक रेशिदार फसल है ठीक है इसको आप साथ में याद रखिएगा आपका अगला सवाल है कि बाकसाइड आयसक है विवीआई जिक यह फ्रेंज जितने भी प्रशन का है तो फ्रेंज जो बाक साइड होता है इसका राइट एंसर होगा एलमूनियम और एलमूनियम को किसे प्रदेशित करते एल से भी प्रदेशित करते इसको भी साथ में आप याद रखिएगा चलिए अगले सवाल को देखते हैं यहां पे कि भारत ने पंचायती राज की अस चार में तो भारत में जो पंचायती राज की अस्थापना होई थी 1992 में होई थी ठीक है तो भारत में पंचायती राज की अस्थापना कब हुई थी फ्रेंस 1992 चलिए अगला प्राश्ण एक मार्ग से संबादित भी भी आई लगा लिए फ्रेंस बहुत ज्यादा के लिए करते हैं या खादे वस्तु के लिए या इलेक्ट्रिक के लिए तो फ्रेंच कि एक मार्क जो होता है वह चिन प्रियोग किया आता है ख़ादे पदौरतों के लिए दीशका सही जवाब होगा काड़े पदार चली अगले सवाल को देखते हैं आपके सामने अगला सवाल है कि भारती आयात में सबसे बड़ा हिस्सा किसका है यानि कि भारती आयात में यानि कि आयात मतलब क्या होता है कि जब भारत किसी दूसरे देश समानों को अपने देश में मंगाता है तो उसे आयात बोलते हैं ठीक है जिदे कि भारती आयात में सब पेट्रोल होता है, सबसे जाधा आयात किया जाता है, तो इसमें इसका right answer होगा, पेट्रोलियम पदार्ड, पेट्रोलियम पदार्ड को भारत क्यا करता है, आयात करता है अन्य देशों से, ठीक है, आपका अगला प्रशन है, कि कोन प्रात्मिक छेत्र के अंद्रगत आता है देखिए 2022 में पूछा हुआ प्रशन है फ्रेंसे कि प्रात्मिक छेत्र के अंद्रगत कौन आता है खनन आएगा वीनीर माड़ा आएगा सूचना आएगा या बैंकिंग आएगा तो फ्रेंस जो प्रात्मिक छेत्र के अंद्रगत आत करता है कि विश्व का जो विकास रिपोर्ट है कौन जारी करता है जिसका आपसन है मुद्रा बैंक विश्व बैंक सहकारी बैंक या एशिया बैंक तो विश्व का जो विकास रिपोर्ट होता है फ्रेंस विश्व बैंक जारी करता है इसका सही जवाब होगा विश्व बैंक चलिए अगले सवाल को देखते हैं, जाती, धर्म और लिंग के आधार पर भेद भाव को कौन समाप्त करता है? VBI प्रशन फ्रेंस आपके बोर्ड के एक्जाम के लिए, कि जाती, धर्म और लिंग के आधार पर भेद भाव को कौन समाप्त करता है? जिसका आपसन है समाजिक तंत्र लोग तंत्र आर्थिक तंत्र या राजनितिक तंत्र इसका सही जवाब होगा लोग तंत्र जाती धर्म और लिंग के आधार पर जो भेद भाव को समाप्त करता है वो होता है लोग तंत्र चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंस जो आप के एकजाम के लिए भी भी आई भी इसको भी लगा ली जिएगा ठीक है क्या है कि भारत में महिलाओं के लिए आरच्छर की बिवस्था की गई है यानि कि महिलाओं के आरच्छर की बिवस्था किसमें किया गया है लोक सभाब है विधान सभाब है मंत्री मंडल में पंचायती राज की बिवस्था में देखिए फ्रेंस यहां में पंचायती है ठीक है पंचायती राज की संस्था में तो फ्रेंस इसका सही जवाब होगा आपका डी पंचायती राज की संस्था में महिलाओं के लिए आरच्छ सीटों की बिवस्था की गई है चलिए अगले सवाल को देखते हैं जो कि आपकी एक्जाम के लिए ये भी VBI है आप कई बार पेपर में देख चुके होंगे कि किस समवर्ती सूची में शामिल किया गया है यारी किसी किसे समवर्ती सूची में शामिल किया गया है सिच्छा को किरिसी पुलिस को पु बियापध की व़स्तु है देखे फ्रेंस अभी क्निर्याथ कमT up बताएं आपको जब भारत किशी दूसरे देश को सवान भेजता है तो उसे करते हैं अयात कमT मतलब होता है کہ जब भारत किसी दूसरे तेश से किसी वर्तु को अपने देश में मंगाता है तो उसे बोलते हैं आयात आपको आयात और से समझ में आगया होगा कि भारती निर्यात बियपार की वर्तूइ क hone son here है दवाईया है का पास है या चाय है जिसका सही जवाब होगा चाय तो भारती निर्याद भी अपारिक की बस्तु क्या है फ्रेंज चाय तो फ्रेंज यहां पर आपको भी भी हाई प्रेश्ट आपको बताये हैं फ्रेंज आपको इसी प्रकार के वीडियो प्राप्त करने के ल झाल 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 झाल